इमोशंस जो हैं वो एक सिग्नल देते हैं कि कोई चैलेंज है, कोई मुश्किल है, और इसीलिए आप खौफज़दा या गुस्से में या नफ़रत में या चिढ़ में या इस तरह के जज्बों में महसूस करते हैं, तो वो आपको एक चैलेंज दे रहे होते हैं। ये बॉडी आपको अवेयर कर रही होती है। इस पे क्या क्रॉस कल्चरल रिसर्च हुई हुई है, बहुत सी है, लेकिन मैं सिर्फ आपको मिसाल दिखाऊंगी। पहली मिसाल ये कि कोविड के दिनों में जो एंग्जाइटी हुई है लोगों को, उसमें मुल्कों में क्या फ़र्क था। तो पहले तो मेरा ख्याल था पाकिस्तान इसमें नहीं होगा, लेकिन पाकिस्तान है, और पाकिस्तान के अंदर जो आपको इसके ऊपर जो नंबर्स नज़र आ रहे हैं, आप पहले ये देख लें कि सबसे ज़्यादा नंबर जो है, यानी हाई जो बार है, वो साइड पे है G A D seven, general anxiety disorder seven. तो उसके ऊपर उनके ये स्कोर लिए गए हैं हर मुल्क के। तो आपको रेड जो नज़र आ रहा है वो इराक का नज़र आ रहा है, और उसके बिल्कुल तकरीबन मुकाबले में जो है वो आपको कनाडा का नज़र आ रहा है। इंडिया का येलो में है और जो पाकिस्तान है उसका भी येलो में है, which means it's not very high. कुछ कंट्रीज़ मसलन मलेशिया का आपको ग्रीन में नज़र आएगा, क्योंकि उनके अंदर काफ़ी धीरज है, वो जनरली पुरसुकून है। अब जब आप इनको देखेंगे तो आपके ये सवाल उभरेंगे कि ये किस वजह से एक ही बीमारी की एंग्जाइटी कुछ ने कम और कुछ ने ज़्यादा महसूस की। उसके पीछे जो फैक्टर्स हैं, नंबर वन कि वो पहले कितने पीसफुल लोग थे। तो जब तक हम किसी मुल्क का मुवाज़ना नहीं करेंगे कि उसमें एंग्जाइटी जनरली कितनी है, हम इसको समझ नहीं सकते। लेकिन नतीजा यही निकाला जा सकता है कि वो पहले कितने एंक्शियस थे। सेकेंडली, उनको हेल्थ केयर कितनी मिल रही थी कोविड के दिनों। थर्ड, उनको बेहतर रहनुमाई और इंफॉर्मेशन कितनी मिल रही थी। फोर्थ, वो कितने सोशल नेटवर्क थे उनके, यानी उनके इर्द गिर्द संभालने वाले, बात करने वाले कितने लोग थे, उनकी इन्वायरमेंट कैसी थी। मैं आपको बताऊं, जो गरीब तरीन लोग पाकिस्तान में, जो गांव के लोग हैं, जो पहाड़ों के लोग हैं, जो साहिलों के जजीरों पे रहने वाले लोग हैं, शहरों के अंदर जो हमारे गरीब इलाके हैं, उनको मिनिमम कोविड एंग्जाइटी थी। तो more informed you are, more you watch social media, more you read about COVID, real or fake information, and more you obsess कि ये ना हो जाए, फलाना हो जाए, ये ना कर लें, वो ना कर लें। जितनी ज़्यादा आप उसको प्रोसेस करते हैं, उस इंफॉर्मेशन को, कोविड के मैसेजेस पढ़ते हैं वगैरह वगैरह जो सारा दिन चलते थे, उतनी आपकी एंग्जाइटी ज़्यादा होती है। तो क्योंकि पढ़ी लिखी कौमें का काम ज़्यादा कर रही होती हैं, लेकिन पाकिस्तान को जो चीज़ बचा रही थी वो एक हमारी हुकूमत।
की पॉलिसी, एक हमारे घरों और फैमिलीज़ का इकट्ठे होना, और सबसे बड़ी बात कि हमारी बहुत सी आबादी जो है वो पढ़ी लिखी नहीं है और हमारी बहुत सारी आबादी बिलीव ही नहीं करती थी कोविड पे। तो अपने हद तक तो मैं ये फैक्टर्स दे सकती हूँ। और फिर हमारे यहाँ खुदा की खातिर, यानी खिदमत खल्क को अल्लाह ताला की खातिर करने का बहुत ज़्यादा जज्बा है। तो मैंने जितनी मदद, इमदाद, खुराक, पैसे, बीमारों की खिदमत के मामले में देखी है, वो अनप्रेसिडेंटेड है। बहुत कम कंट्रीज़ उसको मैच कर सकते हैं। सड़कों पे इवन ऐसी आबादियाँ जैसे डीएचए है, गुलबर्ग है, लोगों ने खाने पीने की चीज़ें रख के मास्क पहन के खड़े होते थे, लोग आते थे और लेते जाते। कोई मजदूर सड़क पे बैठा था वो बगैर रोटी और पैसे के नहीं गया, और गवर्नमेंट अलग कर रही थी। तो ये तो मैं अपनी बात कर रही हूँ। तो हमारी एंग्जाइटी, और मैं ज़ाती तौर पे कोविड की एंग्जाइटी का बिल्कुल भी कभी शिकार नहीं हुई। थोड़ा सा ख्याल होता था एहतियात का, but I see some of my other people around me और जानने वाले, even my sisters and other colleagues, जो बहुत ज़्यादा हाइपर एंक्शियस थे कोविड के बारे में। तो आखिर में जो बात निकली कि नेचर भी होती है इंसानों, लेकिन ये जो डाटा है क्रॉस कल्चरली, ये कंट्री वाइज है और ये उस कल्चर के बारे में बहुत कुछ बता रहा है कि मलेशिया का कल्चर क्या है, अर्जेंटीन का क्या है। नेक्स्ट जो रिसर्च मैं आपको बताऊंगी वो है कि स्ट्रेस के ऊपर किस किस्म की रिसर्च हुई है। इसके ऊपर भी कोई ऐसी रिसर्च नहीं है जो बताए कि किस सोसाइटी में ज़्यादा स्ट्रेस है। अगर है और कोई महसूस कर रहा है तो उसकी अपनी तबीयत, उसका माहौल, उसकी सेहत और उसका कल्चर, सारी चीज़ें मिली जुली होती हैं, तो आप किसी एक चीज़ से उसकी वजह नहीं निकाल सकते। ये है कल्चरल डिफरेंस जो वर्क स्ट्रेस का होता है, उसका प्रोसेस क्या होता है, उसके बारे में एक रिव्यू आर्टिकल है, बल्कि चैप्टर है किताब में। तो इसका जो मॉडल वो पेश कर रहे हैं वो ये है कि काम की सूरत हाल क्या है, उस काम की सूरत हाल से आपका रिश्ता क्या है, उसके हिसाब से इंडिविजुअल में स्ट्रेस होता है। एक बात तय है कि वर्क रिलेटेड स्ट्रेस सब जगहों पे होता है, थोड़ा सा स्ट्रेस और दरमियाना लेना भी होता है, वरना हम काम ही ना करें, हम चैन से बांसुरी बजाते रहें कि कोई स्ट्रेस ही नहीं है। जो स्ट्रेस नहीं लेता वो एक्टिव नहीं होता, वो मेहनत नहीं करता, वो आपके सामने यहाँ खड़ा नहीं होता। तो वो स्ट्रेस सभी को लेना होता है, लेकिन कुछ लोग बड़े सुकून से ले रहे होते हैं तो वो लोगों पे भी होता है, और कुछ उनका जो वर्क का माहौल है, कुछ जगहों पे वर्क का कल्चर सुकून वाला होता है। तो मैंने ये बात कनाडा में देखी, ऑस्ट्रेलिया में देखी कि उन्होंने अपने काम की जगहों को ऐसा बना दिया है कि वहाँ पे जो वर्क के स्ट्रेस का प्रोसेस है वो काफ़ी डिल्यूट हो गया है, मध्यम हो गया है। काम ख़ासतौर पे जापानीज़ हैं या चाइनीज़ हैं, कहीं भी वो काम के अंदर ही अपनी वो एक्सरसाइज भी करते रहते हैं, चाहे वो उनकी चीकुंग है या उनका वो योगा है या उनकी ब्रीदिंग है, ताकि वो वर्क प्लेस वेलबींग को करें।
टेस्ट एंग्जाइटी के ऊपर एक स्टडी हुई हुई है, जैसे इटालियन और इंडियन स्टूडेंट्स की, तो कुछ कल्चर्स में टेस्ट की एंग्जाइटी ज़्यादा पाई जाती है। उसकी वजह यह है कि उनसे तवक्कुआत ये हैं कि हाय टेस्ट का नतीजा आया तो कैसा होगा, तो टेस्ट वो तो वो जो करते हैं करते हैं, उससे पहले जो उनके अंदर एक एंग्जाइटी, एप्रीहेंशन, बेचैनी, परेशानी क्रिएट हो रही होती है, उसका भी कल्चर से ताल्लुक है। तो जितना किसी कल्चर में टेस्ट के इर्द गिर्द ईजी किया जाएगा चीज़ों को और कामयाबी या नाकामी को अहम समझा जाएगा, लेकिन उसको सेहत का, ज़िंदगी का मसला नहीं बनाया जाएगा, वहाँ पे टेस्ट एंग्जाइटी कम होगी। तो उन्होंने इटालियन और इंडियन की की आ, इंडियन जो है उनमें टेस्ट एंग्जाइटी इसलिए ज़्यादा क्योंकि वहाँ परफॉर्मेंस का खौफ होता है कि हम अच्छे होंगे कि नहीं। तो जब आप बात करती हैं ना इंडिया या बांग्लादेश की, तो आप समझ लें कल्चरली आप पाकिस्तान ही की बात कर रहे हैं, क्योंकि हमारे कल्चर्स में हम टेस्ट के हवाले से काफ़ी ज़्यादा परफॉर्म करने के बारे में काफ़ी ज़्यादा खौफजदा या परेशान होते। तो ये है कुछ क्रॉस कल्चरल रिसर्च जो स्ट्रेस और एंग्जाइटी पे थी। हम इमोशंस के टॉपिक को आगे चल के बहुत दिलचस्प मौज़ूआत की तरफ लेके जाएंगे, मसलन ये कि इमोशंस को असेस कैसे करते हैं लोग कि दूसरे का इमोशन क्या है, और ये भी कि वो इंटेलिजेंस क्या होती है जो जज्बात को समझ।